कि हालो वेल्कम तो माई चैनल नॉलेज गूरूप और जुगेजी बोशे लाँ तो फिर मैं आज एक नया विडियू करता हूँ तो देखे यह हम लोगों का भी ITR फाइलिं तो सुरु हो गया है तो अभी यह अइडितर फाइल जो हम लोग करते हैं पर चीए में मैं आज एक नोटिविजशन को ला हो देखे नोटिविखेशन का नंबर है 37 यौइज नंबर है 37 अफलिक 2022 और यह जो नोटिविच्टर नं इस नोटिफिशन फब्लीश हुआ था आपका 21st April 2022 इसमें ITS जो हम लोग फाइल करते हैं इसका कुछ काइटिरिया में कुछ बदलब जो आया था यह हो सकते हैं कि आप लोग का जानकरी में नहीं है तो आप लोग का जानकरी के लिए मैं इस वीडियो बना रहा हूं तो वीड कि यह notification जो आया था इसमें मैं आप लोग को इस notification को परके भी सुना रहा हूं आप लोग को तो notification में देखिए थूरा मैं बरा कर लिए notification यह देखिए in SSI of the powers conferred by clause 4 of the 7th provision of subsection 1 of section 139 read with section 295 of the income tax act 1961 43 of 1961 the central board of diet tax hereby makes the following rules further to amend income tax rule 1962 namely तो यह देखिए यह जो notification अभी मैं जो पर्रा हूं यह notification कौंसा section आप लोग मैं मदब section 139 subsection 1 and clause number 4 तो इसमें जो amended मतब जो काइटेर में कुछ अभी हम लोग देख पा रहा है कि जो changes आया है तो हो सकता है कि आप लोग का जानकरी में नहीं है तो अब लोग अगर जानकरी में है तो बहुत बरिया है आका नहीं है तो यह वीडियो देखके अब लोग को पता चल जाएगा देखे इसमें देखे इसमें चार्ग क्वाइंट यहां पर दिया हुआ है देखे ओ भी कंडिशन किसमें दिखा है 12AB ठीके 12AB कंडिशन for furnishing return of income by person referred to in clause B और subsection 1 और section 139 मैं अभी जो पहले पढ़ा था कि section 139 subsection 1 and clause B तो यहां पर clause 4 है तूसी में देखे तो अभी the condition for furnishing return of income in respect of person referred to in clause B of subsection 1 of section 139 in terms of clause 4 ठीके तो अब 7th provision of subsection 1 of section 139 shall be following namely तो section 139 का subsection 1 and clause 4 में जो amendment जो मत्दब थोड़ा बहुँ चेंजे सा है तूसी के बारे में देखे ए first point जो है तो यह अगर हम लोग point पकड़ेंगे तो इसमें देखे यह हम लोग किस लिए किन लोगे लिए बात करें अगर हम लोग company और partnership firm को निकाल देते तो बाकी जो रहता है individual and resident जो है तो यह उन लोग के लिए criteria है देखे नंबर वान इफ इस नंबर वान में है इफ इस टूटल से टानोबर और गौस रिशीप अगर शिक्स्टी लग से ज्यादा हुआ है तो यह clause है उसके बाद देखें इसमें क्या बोला अगर आपका बिजनेस नहीं है तो आपका प्रोपेशन में तो उसमें अगर आपका गौस रिशीप अगर 10 लेक्स से यहां पर बोला 10 लेक्स से ज्यादा होगा अगर आपका प्रोपेशन में जो है बिजनेस जिसका नहीं है वह अगर 10 लेक्स से ज्यादा हुआ है तो उसके बाद देखें इसमें देखें नमबर 3 में क्या बोलागा है आप मानके चली कि आप अगर आपका अगर कोई TDS काटा है या आप TCS काटा है मतलब आप किसी का टैक्स कालेक्ट किया है या तो आप से कोई TDS काट दिया है तो अगर अगर आपका 25,000 से ज्यादा है तो तब भी आपको यह ITR फाइल काना परेगा और उसके बाद देखें के नमबर 4 में ज्यादा बट आपका एकाउन में अगर उस साल में देखें इस रूपीज 50,000 और मोर डियूरिंग है मतलब थो इस युपर गोंपरण भी अकैम अगर व्यूरिंग हो मदलब आपका अगर आदेखर ओर उससे जयादा है तो आपका यह टीन नमर में जो अपका 25,000 के जगह में यह हो जाएगा 50,000 अद्मस्दूट मतब 25,000 के जगह में 50,000 हो जाएगा यह तो यह था देखिए यह notification number 37 2022 का यह notification आया है और जिसको पबिस किया गया था 21st April 2022 तो यह जो clause में मतब यह जो 139 section, subsection 1 and clause number 4 जो यह जो amendment जो है यह आप लोग के जानकरी के लिए वीडियो बनाया आयोग के वीडियो अब लोग को अच्छा लगाता है वीडियो को जादे सेयर करना और वीडियो को लाइक करना मत बूलना